नमस्कार, जय हिंद। आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है और मैं आप सभी लोगों को ये बताना चाहता हूं कि जो बच्चे और जो पेरेंट्स काफ़ी दिनों से इंतजार कर रहे थे कि CHS जो बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के द्वारा संचालित है उसके स्कूल एडमिशन्स के एग्जाम फॉर्म कब आएंगे, एग्जाम डेट क्या होने वाली है, इस पर CHS BHU की तरफ से आपको सारा सब कुछ बता दिया गया है। उनके पोर्टल पर www.bhuonline.in पर आप जाकर देख सकते हैं, सब कुछ रिलीज कर दिया गया है। और आपको भी मैं इस वीडियो के माध्यम से कंप्लीट डिटेल बताने जा रहा हूं कि आपको किस तरीके से फॉर्म भरना है, कहां पर आपका फॉर्म आएगा, डेट्स क्या होने वाली है, एग्जाम कब होने वाला है, नाइन्थ इलेवेंथ मैथ बायो सबका मैं सब कुछ बताने वाला हूं। तो मेक श्योर कि आप इस वीडियो को लाइक करिएगा और अगर पहली बार इस चैनल पर आ रहे हो तो मेक श्योर कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अब आप में से कई सारे बच्चे बिल्कुल नए होंगे और वो सोच रहे होंगे कि भैया आप आप कहाँ से CHS के वीडियोस बनाने लगे, आप तो बोर्ड्स का पढ़ाते हो। तो आप मैं सभी लोगों को बता देना चाहता हूं कि आप हमारे पुरानी प्लेलिस्ट को देखेंगे तो CHS 2023 की ये प्लेलिस्ट है जिसमें मैंने सारी CHS की डिटेल्स बताई थी। फिजिक्स का पूरा प्लेलिस्ट पड़ा हुआ है, केमिस्ट्री का पूरा प्लेलिस्ट पड़ा हुआ है, मैथ्स का पूरा प्लेलिस्ट पड़ा हुआ है और बायो का पूरा प्लेलिस्ट पड़ा हुआ है। यानी हम CHS पर पूरी तरीके से बहुत अच्छे तरीके से काम कर चुके हैं। तो आपको जो भी मैं डिटेल्स बताऊंगा बहुत ऑथेंटिसिटी के साथ बताऊंगा, कोई भी भ्रमक मतलब कि आपको भ्रमित करने वाली जानकारी नहीं दूंगा। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। I hope आप सभी लोगों ने लाइक कर दिया होगा। जब आप वेबसाइट पर जाएंगे तो आपको स्क्रॉल करते हुए नीचे आना है। स्कूल एडमिशन 2024 आप देखेंगे यहाँ पर ई लॉटरी, उससे आपको कोई मतलब नहीं है। स्कूल एंट्रेंस टेस्ट सेट 2024 के बुलेटिन पर जब आप क्लिक करते हैं, इंग्लिश और हिंदी दोनों ही माध्यम में ये बुलेटिन जारी किया गया है, यानी आपको कोई भी तरीके से परेशान होने की जरूरत नहीं है। और इसके बारे में मैं बता रहा हूँ डिटेल में, क्योंकि इसके लिए मैंने अपना पीपीटी बनाया हुआ है जहां पर मैं आपको सब कुछ समझाने वाला हूं। तो स्टार्ट करते हैं यार। तो सबसे पहले मैं आप सभी लोगों को बता देना चाहता हूं कि आज 20 फरवरी के दिन आपके एग्जाम फॉर्म रिलीज किए जा रहे हैं। अभी वेबसाइट पर अपडेट नहीं हुआ है, हालांकि घंटे दो घंटे चार घंटे में अपडेट हो जाएगी। जब तक आपके पास ये वीडियो पहुंच रही होगी मैं उम्मीद करता हूं कि फॉर्म रिलीज हो चुके होंगे। एग्जाम फॉर्म कैसे भरना है उसकी भी वीडियो आएगी, तो जल्दबाजी में एग्जाम फॉर्म मत भरिएगा, मैं बताऊंगा, एक एक प्रोसेस बताऊंगा, तब जाके आपको एग्जाम फॉर्म भरना है। अब मेरी बात ध्यान से सुनिए, जो भी पेरेंट्स गार्जियन देख रहे हैं आपको कोई गलत इंफॉर्मेशन न जाए, इसलिए आपको मैं बता देना चाहता हूं कि ये एग्जाम फॉर्म 20 फरवरी से स्टार्ट होने वाला है और ये एग्जाम फॉर्म 20 मार्च तक भरा जाएगा। अच्छा, आप सभी लोगों की जानकारी के लिए मैं बता दूं कि जो भी डिटेल्स मैं शेयर कर रहा हूं या फिर आपके स्क्रीन पर ये जो पीडीएफ दिखाई दे रही है, ये सब कुछ आपको फ्री में भी अवेलेबल हो जाएगा, यानी आप इसको आसानी से अपने पास डाउनलोड कर सकते हैं। इसके लिए आपको क्या करना है, हमारा एक टेलीग्राम चैनल है, ठीक है, जिस पर मैं content, PDF, YouTube live session सब कुछ डालता रहता हूं at the rate rankers C H S के नाम से। आप सभी लोग इसको सर्च करके ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि आने वाले एक दो तीन महीने मेरा आपके साथ बहुत लंबा साथ होने वाला है और बहुत सारी चीजें मैं आपको देने वाला हूं। तो अब मैं बता दूं कि ये फॉर्म एक महीने तक आप आराम से भर सकते हैं, यानी कोई जल्दबाजी नहीं करनी है। आपको एक दो दिन में मैं समझा दूंगा कि एग्जाम फॉर्म भरना कैसे, एक एक प्रोसेस बताऊंगा, तब आपको एग्जाम फॉर्म भरना है। एग्जाम फॉर्म भरने के बाद आपसे अगर कोई गलती भी हो जाती तब भी आपको डेट दिया जाता है 21 मार्च से 27 मार्च, वो सब मैं अपडेट करता रहूंगा, आपको चिंता नहीं करनी है। यानी सात दिन आपको मिलेगा करेक्शन करने के लिए। ये तो हो गई एग्जाम फॉर्म की बात कि भैया कब आएगा और कब तक भरना है। एग्जाम डेट्स जो सबसे इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपको प्रिपरेशन करनी है, तो एग्जाम डेट्स की बात अगर मैं करूं तो क्लास नाइन्थ का जो पेपर होने वाला है अप्रैल 29 को होने वाला है, मंडे के दिन सुबह आठ बजे से लेकर दस बजे तक बनारस में ही इसके सेंटर होते हैं। तो आपका एग्जाम डेट याद रख लीजिएगा कि नाइन्थ में बच्चे, जो बच्चे एट्थ में पढ़ाई कर रहे हैं, एट्थ से नाइन्थ में जाने वाले हैं, उनका एग्जाम डेट है 29 अप्रैल 2024। अब इसके बाद अगर मैं बात करूं क्लास इलेवेंथ मैथ्स की, तो उन बच्चों का एग्जाम है अप्रैल 30 2024, यानी 30 अप्रैल को आपका पेपर है। शायद क्या मुझे जहां तक याद आ रहा है पिछले साल भी लगभग सेम यही डेट्स थे। उसके बाद क्लास इलेवेंथ बायोलॉजी का जो पेपर होने वाला है वो 1 मई 2024 को होने वाला है, क्योंकि अप्रैल 30 का ही होता है, आपको पता होना चाहिए। क्लास इलेवेंथ आर्ट्स का जो पेपर होने वाला है वो मई 2 2024 यानी अगले दिन। फिर क्लास इलेवेंथ कॉमर्स का जो पेपर होने वाला है वो मई 3 2024 को होने वाला है। Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, पांच दिन लगातार पेपर है। नाइन्थ वालों का 29, इलेवेंथ मैथ्स का 30, इलेवेंथ बायो का 1, इलेवेंथ आर्ट्स का 2, इलेवेंथ कॉमर्स का 3 तारीख को पेपर होने वाला है। उम्मीद करता हूं कि ये डेट्स वाली सारी इंफॉर्मेशन आपको समझ में आ गई होगी। अब आगे बढ़ते हैं। इसके अलावा आपका जो आगे का प्रोसेस होता है, जैसे आंसर की 15 मई को रिलीज की जाएगी, रजिस्टरिंग फॉर द चैलेंज अगर आपको करना है तो 16-17 को, अपलोडिंग फाइनल आंसर की आपको मिलेगी 25 मई को, टेंटेटिव डेट ऑफ सेट 2024 रिलेट जो टेंटेटिव है वो 5 जून है। इसके बाद आपकी काउंसलिंग शुरू हो जाएगी, CHS में एडमिशन का प्रोसेस शुरू हो जाएगा। Dates for the counselling waiting, ये सारी चीजें अभी तो आपको नहीं जाननी है, बाद में है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बहुत सारे पेरेंट्स को कंसर्न होता है कि क्या मेरा बच्चा CHS का एग्जाम दे पाएगा, तो बहुत आसान भाषा में समझ लीजिए कि 13 साल से लेकर 15 साल के ही बच्चे क्लास नाइन्थ का पेपर अपीयर कर सकते हैं। उनकी एज चेक की जाएगी 31/3/2024 को। Date of birth should not be before 31/3/2009 and after 31/3/2011। आप आराम से इसको समझ लीजिए, ये पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिए। इसके बाद अगर मैं बात करूं क्लास इलेवेंथ का, तो 18 ईयर ऑफ मैक्सिमम एज दिया गया है। क्लास इलेवेंथ में अगर आप एंटर कर रहे हैं तो आपकी उम्र ज्यादा से ज्यादा 18 साल ही होनी चाहिए ऑन 31/3/2024 को, यानी 31 मार्च को आप चेक करेंगे कि आपकी डेट कितनी है, 17 साल 16 दिन, 17 साल 3 महीने 18 दिन, 16 साल 15 दिन, 17 साल ग्यारह महीने बारह दिन, तो अट्ठारह से ऊपर नहीं होनी चाहिए, मैक्स टू मैक्स अट्ठारह होनी चाहिए। तो आप सभी लोगों को ये चेक कर देना है और डेट ऑफ बर्थ आपका चेक किया जाएगा रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड यूनिवर्सिटी के रिजल्ट से, ठीक है। उसके बाद फॉर एक्सटर्नल कैंडिडेट 60 मार्क्स और इक्विवेलेंट ग्रेड्स एंड, अच्छा ये तो हो गई बात आपके जो इंपॉर्टेंट चीज़ें मैं आपको सबसे पहले बता देता हूँ, बाकी चीज़ें आगे बहुत सारी वीडियोस में बताऊंगा कि किस तरीके से किसको कितनी छूट मिलती है, किसको कितनी अर्ली वो मिलता है, किसकी सीट कितनी रिजर्व होती है, उसके लिए मैं अलग वीडियो बनाऊंगा। इंपॉर्टेंट चीज़ें मैं इसमें बता दे रहा हूँ। एलिजिबिलिटी मैंने बता दिया। अब इसके बाद minimum number of available seat बता दे रहा हूँ, क्योंकि आपको जानकारी होनी चाहिए कि आपको कितने सीट अवेलेबल है जिसके लिए आपको फाइट करना है। तो सीट्स की अगर मैं बात करूं तो सी एच बी एस यानी बॉयज वाले स्कूल में नाइन्थ के लिए सौ सीट है, इलेवेंथ मैथ के लिए अड़तीस प्लस पचास सीट है, इलेवेंथ बायोलॉजी के लिए पच्चीस सीट है, इलेवेंथ आर्ट्स स्ट्रीम के लिए बारह सीट है, इलेवेंथ कॉमर्स स्ट्रीम के लिए बारह सीट है। गर्ल्स स्कूल की अगर मैं बात करूं तो नाइन्थ के लिए दस, इलेवेंथ मैथ के लिए सोलह, इलेवेंथ बायो के लिए सत्रह, इलेवेंथ आर्ट्स के लिए चालीस सीट है और इलेवेंथ कॉमर्स के लिए पच्चीस सीट है, ठीक है। कुछ सीट रिजर्व होती है, जैसे यहां पर लिखा हुआ है 50 सीट इलेवेंथ मैथ में रिजर्व है for maths group only for external candidate except BHU employee category through school entrance test set for central Hindu boys school only, ठीक है। तो यानी आपको मान के चलना है कि आपके पास 38 सीट्स है जिसके लिए आपको फाइट करना है इलेवेंथ मैथ्स को, और 100 सीट है बॉयज के लिए नाइन्थ के लिए, ठीक है। बायो के लिए 25, आर्ट्स के लिए 12 और कॉमर्स के लिए 12। आर्ट्स और कॉमर्स में लड़कियों के पास ज्यादा अपॉर्चुनिटी है, ज्यादा सीट्स अवेलेबल है। आप सभी लोगों को तैयारी करनी है, कमेंट करके बताइए किसको किसको CHS में जाना है और वीडियो को लाइक करते चलिएगा। चलिए ये बात मैंने आपको डिस्कस कर दी। एंट्रेंस टेस्ट का सिलेबस अभी मैं डिटेल में बताने वाला हूं आपको, नेक्स्ट वीडियोस में आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी। CHS 2024 के नाम से हमारे यूट्यूब पर ही प्लेलिस्ट बनी हुई है जहां आपको एक एक डिटेल की वीडियोस मिल जाएगी। एग्जाम फॉर्म कैसे भरना है, सिलेबस कैसा है, प्रीवियस ईयर पेपर, क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं, हार्ड इजी कहां से बनता है, सब कुछ। यानी आपको इस चैनल को छोड़कर कहीं जाने की जरूरत नहीं है, आपको सारी डिटेल बहुत क्लियर कट दी जाएगी। इसके बाद मैं थोड़ा डिटेल सिलेबस बता देता हूं, शॉर्ट में बता देता हूं कि नाइन्थ के लिए इंग्लिश, हिंदी, मैथ्स, सोशल और साइंस पूछा जाता है। क्लास इलेवेंथ के लिए आपका English, Hindi, physics, chemistry, math और जनरल स्टडीज पूछा जाता है मैथ्स के लिए। English, Hindi, physics, chemistry, bio पूछा जाएगा जनरल स्टडीज के साथ। बायो के लिए आर्ट्स के लिए पूछा जाएगा English, Hindi, history, geography, economics, political science, math and general studies. और कॉमर्स के लिए पूछा जाएगा English, Hindi, economics, mathematics and general studies. आप बिल्कुल परेशान मत होइएगा कि आपको एक एक चीज मैं बता दूंगा आने वाले वीडियोस में कि आपको किन चैप्टर से, किन टॉपिक से पूछा जाता है, क्योंकि बच्चे केवल ये देखकर नहीं समझ पाते हैं कि क्या पूछा जाएगा, क्या लेबल होगा, सवाल कैसे बनते हैं।
ठीक है। तो वो सब मैं बताऊंगा, आपको चिंता नहीं करनी है। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा। अब इंपॉर्टेंट चीज भैया, पैसा कितना लेगा CHS वाले हमसे? तो CHS वाले आपसे पैसा लेंगे एग्जाम फॉर्म भरने का 550 रुपया एससी एसटी कैंडिडेट से, और जितने भी अदर कैंडिडेट हैं उनके लिए 800 रुपया, चाहे आप नाइन्थ के हो चाहे आप इलेवेंथ के हैं। आपके लिए फीस कितनी है? एससी एसटी कैंडिडेट है तो 550, ओबीसी और जनरल है तो आपके लिए 800। गर्ल्स के लिए कोई अलग से प्रोविजन नहीं है। अगर आप गर्ल्स एससी एसटी है तब भी आपका 550 और बॉय है तब भी 550, और अदर जितने भी जनरल और ओबीसी, साफ साफ सुनिएगा, जनरल और ओबीसी के लिए 800 रुपया। मोड ऑफ पेमेंट ऑनलाइन वगैरह सब कुछ रहेगा, फॉर्म भरते समय वो मैं बता दूंगा। तो I hope मैंने तुम्हें जितनी भी डिटेल्स दी या फिर जितने भी पेरेंट्स तक मैंने आप तक मैंने अपनी डिटेल्स पहुंचाई, आपको बहुत क्लियरली समझ में आ गया होगा। अब आपके मन में एक चिंता आ रही होगी कि मेरा बच्चा प्रिपेयर कहां से करेगा, क्या मेरे बच्चे को किसी बनारस के ऑफलाइन सेंटर पर जाकर प्रिपेयर करने की जरूरत पड़ेगी? नहीं, आपको हम अपने ही प्लेटफॉर्म पर ऑनलाइन प्रिपेयर कराने वाले हैं, जिसके लिए कंप्लीट आपको बैच मिलने वाला है और बहुत मिनिमम प्राइस पे, जो कि आपको कहीं नहीं मिलने वाली है। उसके बारे में थोड़ी सी डिटेल में बता देता हूं और कैसे कैसे उसमें अवेल रजिस्टर करना है वो भी मैं आपको बता देता हूं। देखिए, Prahar Batch है एक हमारा, जो कि क्लास इलेवेंथ मैथ या बायो जो भी पढ़ेंगे बच्चे उनके लिए है। ये बैच आपका स्टार्ट होगा 15th मार्च से। मुझे पता है कि सभी बच्चे अभी क्या दे रहे हैं, बोर्ड एग्जामिनेशन, जितने भी सीबीएसई के हैं, यूपी के हैं, सभी बच्चे क्या दे रहे हैं एग्जाम। इनका इलेवेंथ को मैथ का पेपर है, इलेवेंथ को मैथ का है और थर्टींथ को इनका सीएसआईटी का पेपर है, कंप्यूटर साइंस, ठीक है, कंप्यूटर का पेपर है। तो आपको पहले अपने स्कूल का एग्जाम दे देना है, तभी मैं आपको पढ़ाना शुरू करूंगा। मुझे आपको स्कूल के बोर्ड के सिलेबस में कोई भी डिस्टर्बेंस नहीं क्रिएट करना है। तो आपका बैच स्टार्ट हो रहा है 15 मार्च से, Prahar Batch. जो भी बच्चे इलेवेंथ के लिए मैथ या फिर बायो के लिए प्रिपेयर करना चाहते हैं, अभी कैसे करना है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सब कुछ डिटेल पड़ा हुआ है, वहां से आप कर सकते हैं। टेलीग्राम पे भी डिटेल बता दिया है मैंने, वीडियो भी बना दूंगा कि कैसे कैसे आपको रजिस्टर करना है। इस बैच में सभी टेंथ से इलेवेंथ में जाने वाले बच्चे रजिस्टर कर सकते हैं। इसकी प्राइसिंग जो है वो 1499 है, पहली बात, ठीक है, 1499 इसकी प्राइसिंग है। लेकिन अभी तो बैच स्टार्ट नहीं हुआ है, तो जो बच्चे अपनी सीट को सिक्योर करना चाहते हैं उन सभी बच्चों के लिए हमारा अर्ली बर्ड ऑफर है। अर्ली बर्ड ऑफर यानी सबसे पहले अगर आप एडमिशन करते हैं तो आपको इस बैच पर 300 रुपीज़ का ऑफ मिलेगा, यानी ये बैच आपको 1199 का ही पड़ेगा और इसमें कंप्लीट आपको मैथ, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी पढ़ाई जाएगी, लाइव पढ़ाई जाएगी। उसके साथ ही साथ सोशल, हिंदी और इंग्लिश के लिए भी हेल्प की जाएगी, यानी आपको परेशान नहीं होना, क्योंकि उसका नंबर ऑफ क्वेश्चन बहुत कम होता है। हमारा ज़्यादा फोकस हमारे मैथ, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी पर होगा।
मैथ वालों के लिए मैथ और बायो वालों के बायो, ठीक है। तो आप सभी लोगों से मेरी रिक्वेस्ट है कि जल्दी से जल्दी इस ऑफर को अवेल करें, क्योंकि इसके बाद ये फाइनल प्राइसिंग हमेशा रहेगी, इसमें कोई चेंजेस नहीं आएंगे। ये चीजें बस केवल वैलिड है इस मंथ के लिए, यानी ट्वेंटी नाइन्थ फेब तक ही ये कोड अवेलेबल रहेगा, ये ध्यान रखिएगा। ट्वेंटी नाइन्थ फेब के बाद आपको सेम इसी प्राइस पर आपको ये बैच मिलेगा वन फोर डबल नाइन, उससे एक भी रुपया कम नहीं होगा, क्योंकि हम आपको क्वालिटी कंटेंट देने जा रहे हैं, वो भी लाइव आपको पढ़ाने जा रहे हैं और टू द पॉइंट पढ़ाएंगे जो आपको एग्जाम में पूछा जाएगा। तो ये बात तो समझ में आ गई Prahar Batch वाले बच्चों को। उसका प्रोसेस बता दे रहा हूं। एक तो हमारे ऐप को आप डाउनलोड कर सकते हैं, app download link in description box, app download link in description box, आपको जाकर ऐप डाउनलोड कर लेना है और वहां से आपको परचेज कर लेना है। ऐप पर क्लिक करेंगे, वहां पे जाकर आप प्रहार इलेवेंथ के लिए और उदय और नाइन्थ के लिए परचेज कर सकते हैं, ठीक है। अब जो बच्चे वेबसाइट यानी लैपटॉप से काम करते हैं, पढ़ते हैं, उनके लिए मैं बता दे रहा हूं web dot class plus app dot com पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। वेबसाइट डालेंगे ये, उसके बाद आपको ऑर्गेनाइजेशन कोड मांगा जाएगा, तो आप ऑर्गेनाइजेशन कोड डालेंगे U I L E M, ये ऑर्गेनाइजेशन कोड डालेंगे। कोड डालने के बाद आप उसमें अपना मोबाइल नंबर डालेंगे एट एक्स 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 एक्स, जो भी आपका मोबाइल नंबर है, मोबाइल नंबर डाल के ओ टी पी डाल के आप जाके परचेज कर सकते हैं। मैं आपको अभी दिखा दे रहा हूं। तो इस तरीके से आपको बैच परचेज करना है। ध्यान रखिएगा ट्वेंटी नाइन्थ फेब तक ही ये ऑफर है, थ्री हंड्रेड ऑफ वाला, उसके बाद इस पर कोई भी ऑफर नहीं आएगा। अभी जो भी पेरेंट्स या फिर जो भी बच्चे इंटरेस्टेड हैं, आज के आज जाकर बैच परचेज कर लीजिएगा, ठीक है। क्लासेस कब से स्टार्ट होंगी? वो 15 मार्च से। अच्छा, कोई भी अगर आपको क्वेरी आती है तो आप मुझे, मैं आपका कॉल उठाऊंगा, आप इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं इक्यासी सात सौ साठ पाँच सौ चौरानवे और पैंतीस, ठीक है। बहुत सारे बच्चे पिछले साल मेरे बैच के ऑनलाइन मैंने पढ़ाया था और वो सभी बच्चे आज CHS में पढ़ रहे हैं। अब आपको मैं वेबसाइट दिखा देता हूँ। ये है देखिए हमारी वेबसाइट। वेबसाइट पर आप जाएंगे web dot class plus app, इस तरीके से आपको बैच दिख रहा होगा। बैच पर इस तरीके से सपोज इस पर मैंने क्लिक किया, अब कुछ डिटेल्स दिखेंगी आपको। यहाँ जाकर बाय नाउ करना है। बाय नाउ जब आप करने जाएंगे तो आपको कोड, कोड के लिए आस्क करेगा। चलिए।
अच्छा, ये अभी इस पर कोड अप्लाइड नहीं है, आप कोड अप्लाई कर लीजिएगा। कोड अप्लाई जब हो जाएगा, यहीं पर आप जब वहाँ पे देखेंगे तो कोड कहीं दिख रहा होगा, कूपन कोड अवेलेबल, ये देखिए अर्ली 300 एक्सपायर्स इन 9 डेज आपके सामने लिखा हुआ है। अर्ली 300 मैंने अप्लाई किया, done. I think early 300 apply यहाँ से, ठीक है, देखिए अप्लाई हो गया। अब इसकी बैच की प्राइस 1231, कुछ इंटरनेट हैंडलिंग चार्ज होती है। उसके बाद आप बाय नाउ पर क्लिक करेंगे और आपके पास परचेज हो जाएगा इलेवंथ के लिए। इसी तरीके से नाइन्थ में भी आप जाकर यहाँ पे कोड लगा लीजिएगा अर्ली 300, जो कि आपको केवल और केवल 9 डेज के लिए अवेलेबल है आज से, यानी 29 फेब तक। तो जो भी पेरेंट्स, जो भी बच्चे इंटरेस्टेड हैं, मेक श्योर कि आप जाकर वहां से परचेज कर लें। इसके साथ ही साथ यूट्यूब पर आपको मैं वो सारी चीज़ें अवेलेबल कराऊंगा जो इस एग्जाम के लिए ज़रूरी होती हैं। हमारे यूट्यूब पर प्लेलिस्ट भी अवेलेबल है, पुरानी प्लेलिस्ट अवेलेबल है, जहां पे आपको सारा का सारा कंटेंट मिल जाएगा। और आने वाले समय में आपको एक एक इन्फॉर्मेशन राइट टाइम पर और सही तरीके से मैं पहुंचाऊंगा। तो मेक श्योर कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा और टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।